सभी किसान साथियों का हमारे YouTube channel natural herbs farming में स्वागत है। मैं सूबेदार जगदीश सिंह चौहान की तरफ से आप सभी को राम राम। तो किसान साथियों, आज हम आए हैं बहादुरगढ़ के प्रगतिशील किसान श्री मूलचंद आर्य जी के फार्म पर और उन्होंने गन्ने को बहुत ही अच्छी तरीके से तैयार किया है, गन्ने की फसल को। तो उनसे जानकारी लेते हैं उनके गन्ने के बारे में। उन्होंने करीबन 16 फीट के आसपास जो है गन्ना तैयार किया है।
हम्म।
तो किस तकनीकी से किया है, कैसे किया है, आइए हम सब जानते हैं। मूलचंद जी, आज हम आपके फार्म हाउस पर फिर दोबारा से आए हैं और आपकी जो गन्ने की फसल है, जो कि ये देखिए लहलहा रही है और काफ़ी ऊंचाई पर जो है ये आपने पहुंचा दी है। तो इसकी जो आपने प्रगति की है, किस तरीके से आपने इसको किया है, इसके बारे में जो हमारे किसान भाई देख रहे हैं उनके उनको ज़रा बताएं।
मूलचंद आर्य, लोक भारती अपना संगठन है, उसका मैं संच प्रमुख हूँ चार जिलों का।
अच्छा जी।
और प्राकृतिक खेती का आयाम लोक भारती का है और मैं उसी के माध्यम से प्राकृतिक खेती कर रहा हूँ। ये मेरा अड़तीस गन्ना है और गन्ने को पुराने तरीके से ही मैंने बोया है, जो मैं बोता आ, आ रहा हूँ पीछे। मेरे पास
मूलचंद जी, हम आपसे जानना चाह रहे हैं कि आपने इस गन्ने को किस महीने में बोया था और किस विधि से बोया है?
जी समझे जी, ये मैंने अप्रैल के लास्ट में गन्ना बोया है, गेहूं काटने के बाद।
अच्छा जी।
गेहूं काटने के बाद बोया है और इसकी जुताई करने के बाद खेत की, इसमें देसी खाद डाल करके,
जी। जी।
घनजीवा अमृत लगा के और इसको गन्ने को बोया है तीन फाले के ट्रैक्टर से, यानी रेजर से, समझे।
अच्छा जी।
और मैंने वही विधि जो मतलब कहने का बोता आ रहा था मैं, उसी विधि को मैंने जो है किया है और उसी विधि के अनुसार है।
जी।
बहुत ज़्यादा चौड़ी नहीं है, बहुत ज़्यादा नेढ़ी नहीं है और लगभग इसमें पाँच कुंटल बीघा का बीज डलता है जी।
अच्छा।
और उसके बाद में जो है जीवा अमृत से इसकी सिंचाई की है
जी।
और ये आप देख रहे हैं इसकी तीन बधाइयाँ जो है मैंने लगवाई हैं।
जी।
ये गन्ना है अड़तीस का, मोटा, फर्स्ट क्लास, समझे।
जी।
और अच्छी क्वालिटी, अच्छी तरीके से निरोगा है, किसी प्रकार का कोई रोग भी नहीं है।
जी जी जी। तो मूलचंद जी, जैसे आपने ये इकट्ठा इकट्ठा हो रहा है, तो ये आपने किस विधि से कैसे बोया है?
और जी।
गड्ढे करके बोया है, किस तरीके से ट्रंच विधि से बोया है, क्या है?
नहीं, ये सादा विधि है, इसकी कोई मतलब कहने का जो है वो नहीं है। जो हमारे पारंपरिक तरीके से बोते चले आ रहे थे, पहले हल्दों, हल बैल से बोते थे, खूड़ से, समझे जी, वही खूड़ के द्वारा मतलब कहने का पहले उसकी दूरी कम थी, जब हल से बोता था मैं, और आज ट्रैक्टर से बोता हूँ तो वो डेढ़ फीट की दूरी है, डेढ़ पौने दो की, समझे जी।
जी। जी। अच्छा।
तो उस विधि से मतलब कहने का मैं इस गन्ने को बो रहा।
तो इसमें जो ये कुछ आपके जो नज़र आ रहे हैं मेरे को, जैसे कि ये चारों तरफ सर्किल बना हुआ है और बीच में भी इसमें आपके ये मतलब आए हुए हैं जो गन्ने के जो पेड़ तैयार हैं, तो ये किस तरीके से हल से बोए गए हैं?
जी। जी जी। ये एक खूड़ तो ये बोया है, समझे जी, एक खूड़ ये बोया बीच वाला ये, और एक खूड़ ये है, इसको तीन खूड़ों को मिला करके मतलब कहने का उसको बांधा गया है।
जी। अच्छा। अच्छा। अच्छा अच्छा। जी जी जी। अच्छा, ये आपका जो ये मतलब एक मेढ़ा बन गया, तो एक मेढ़े में लगभग कितने वजन का ये गन्ना आपका हो जाता है?
जी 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 जी। ये गन्ना एक मेढ़े में पिछहत्तर, सत्तर से पिछहत्तर किलो के आसपास गन्ना निकलेगा।
अच्छा।
हाँ जी। और गन्ना अभी बढ़ भी रहा है, आप देख ही रहे हैं, स्वस्थ है, ऊपर जब रुका नहीं है, और अगली जीवामृत की सिंचाई होगी।
जी जी। जी जी जी। हाँ हाँ हाँ। देखिए, गन्ने की मोटाई भी बहुत तगड़ी है और गन्ना बिल्कुल निरोगी है। देखिए, ना तो इसमें कहीं गिंडार लगी हुई है, जैसे कि पहले वो लाल लाल हो जाता था या छेद हो जाते थे, बिल्कुल साफ और मोटे तने हैं एकदम, जैसे लठ भर का गन्ना जिसको बोलते हैं, वो आपने तैयार किया हुआ है।
जी जी। जी
मूलचंद जी, जैसा कि हम ये देख रहे हैं कि आपने दूसरा गन्ना भी तैयार किया हुआ है, जो कि इसकी लंबाई आपके इस गन्ने से भी काफ़ी ऊंची है, तो ये कौन सा गन्ना है और किस तरीके से आपने इसको तैयार किया है, ये हमारे किसान भाई जो देख रहे हैं उनको बताएं।
जी, मैंने ये मार्च में गन्ना लगाया है,
मूलचंद जी, यह गन्ना किस पद्धति द्वारा लगाया गया है?
रिंग पद्धति से गन्ना लगाया है, और एक बाई एक, यानी मतलब कहने का जो है एक फीट के व्यास का गन्ना लगाने के बाद, वो गड्ढा खोदने के बाद वो दो फीट हो जाता है, एक फीट इधर एक फीट इधर।
अच्छा।
जी, उसमें उसमें फिर उसको साफ़ करके गड्ढे को और उसमें घनजीवामृत डाला है। वो
आपने घन जीवामृत कितना डाला इसमें?
वो एक से दो किलो डाला है, समझे जी, एक से दो किलो, समझे।
हर गड्ढे में। अच्छा तो ये जो आपने बीज तैयार किया होगा तो सबसे पहले आपने इसकी पोड़ी बनाई होंगी।
हाँ। जी। जी जी जी।
पोड़ी बनाने के बाद में फिर आपने इसको संशोधित भी किया होगा, इसका उपचारित भी किया होगा।
समझे समझे। हाँ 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 जी जी जी। मैंने हर उसमें जो गा पंगोली होती है, जो पेंडा बनाया जाता है, उसमें दो गांठ का पेंडा होता है वो, और उसको जो है गड्ढे के चारों तरफ लगाया है, उसको हाथ से लगाया है।
जी। अच्छा। जी। अच्छा।
उसके बाद उसमें जो है बीच में फिर उसको अड़े टाइप लगाया है, जैसे साइकिलों की, साइकिल के पहिए में तिलियां होती हैं।
अच्छा। अच्छा।
हाँ, लेकिन इतनी बारीकी से नहीं लगाया, दूरी दूरी पे लगाया।
जी।
और उसको जो है जब वो फिर वो उसका जो गन्ना, गन्ने का बीज है उसको हमने शोधित किया है, प्राकृतिक विधि से शोधित किया है, जीवामृत में चूना मिला करके उसको 24 घंटे के लिए मतलब कहने का भिगो दिया है, समझे।
जी। अच्छा। जी। उसके बाद लगाया आपने?
उसके बाद हमने लगाया है तो जब शोधित हो जाता है किसी प्रकार की बीमारी उसमें जनित नहीं आती, समझे।
जी। जी जी जी।
और गन्ना निरोग और कोई भी बीज हो निरोगा रहता है, समझे समझे।
तो ये आपने कौन से महीने में बोया था?
मार्च के महीने में बोया था जी, समझे जी।
अच्छा अच्छा। तो ये लगभग कितना फीट होगा अंदाजे से? लगभग सोलह फीट के आसपास तो ये है।
हाँ, सोलह से ज़्यादा ही है, मतलब कहने का कम तो है नहीं, और अभी तो चल ही रहा है।
जी जी। तो मूलचंद जी एक बात बताइए कि इसमें एक मेढ़े में कितने वज़न का गन्ना तैयार हो जाएगा?
इसमें नब्बे से सौ किलो वो ग्राम निकलना चाहिए।
एक मेढ़े के अंदर।
हाँ जी।
अच्छा।
हाँ
तो ये सब आपने प्राकृतिक खेती के द्वारा ही किया है, प्राकृतिक विधि से?
जी जी जी, बिल्कुल बिल्कुल, हाँ, बिल्कुल विधि से।
जी।
और इसमें तो कोई किसी प्रकार का यंत्र की आवश्यकता नहीं पड़ती, वो फावड़ा और वो फावड़े के द्वारा जो है वो गड्ढा तैयार हो जाता है।
जी।
और गड्ढे की गहराई जो है वो छः इंच रखी जाती है और वो बहुत बढ़िया तरीके से जमाव आता है।
अच्छा।
जब वो जमाव आ जाता है तो फिर हम उसको जो है उन्हीं कल्लों को जो है जो जम के आए हैं उन्हीं को हम जो है फिर रखते हैं, बाकी जो कल्ले ब्यांत करती हैं उसको काट देते हैं।
जी। जी। तो मूलचंद जी इसमें खाली जगह भी नज़र आ रही है काफ़ी चौड़ी, दो फुट के आसपास की।
जी जी।
तो इसमें आप कुछ और भी छह फ़सलें यूज़ कर लगा सकते हैं, जैसे कि हल्दी वगैरह, वो आपने नहीं लगाई है।
हाँ, क्यों नहीं, क्यों नहीं, हाँ क्यों नहीं, क्या हाँ, वो वो इस करके नहीं लगाई है कि वो फर्स्ट टाइम किया है और हम प्रयोग कर रहे हैं कुछ पौधों के लिए।
तो आपने फ़र्स्ट टाइम किया इसको। अच्छा तो आगे से आप इसमें हल्दी भी या कुछ दूसरी फ़सलें ऐसी लगा सकते
हल्दी, हाँ हाँ, हल्दी की जगह हमने इसमें वो लगाया था, उड़द बोया था।
अच्छा।
हाँ, तो वो क्योंकि हमने इस करके बोया कि उड़द जो है, उड़द वो ज, कम समय की है और जल्दी उसको जो है जगह मिल जाती है। जब जब हम गन्ना लगाते हैं तो उस समय बहुत ज़्यादा खुला होता है, और जब गन्ना बड़ा हो जाता है तो उस समय वो कम हो जाती है जगह।
जी जी। जी। अच्छा।
तो इस इस करके जो है उसको आ, हमने उड़द बोया।
अच्छा। अच्छा मैं ये चाहता हूँ कि अब आप जो सामने हमारे किसान भाई देख रहे हैं उनके लिए आप क्या संदेश देना चाहेंगे?
मैं ये संदेश देना चाहता हूँ किसान भाइयों को कि प्राकृतिक खेती अपने लिए और दूसरों के लिए अवश्य करें। ये कम लागत की है और इसको आसानी से किसान पैदा कर सकता है।
जी।
और ऐसा नहीं है कि पैदावार ना हो, समझे जी, या पैदावार उसकी कोई कमी होगी, लेकिन जो है थोड़ा सा अपनाने की बात है और अपने को जो है इसमें लगाने की बात है कि हम उस उस तरीके से उसको करें कि सबसे बड़ा वैज्ञानिक जो है खेती के विषय में वो खेत का किसान ही है।
जी।
जब हम करेंगे तरी, तरीके से तो उन्नत फ़सल होगी, बढ़िया होगी और उत्पादन भी बढ़िया होगा, उसको दाम भी अच्छा मिलेगा।
जी जी। किसान साथियों, अभी अभी आपने प्रगतिशील किसान श्री मूलचंद आर्य जी को सुना और उनसे जानकारी ली। हमारी कोशिश हमेशा आपको अच्छी अच्छी जानकारी देने की होती है। तो साथियों, अगर हमारी कोशिश के द्वारा आपको अच्छी जानकारी मिली हो तो हमारे YouTube channel natural herbs farming को एक बार अवश्य सब्सक्राइब करें। साथ ही साथ घंटे वाले बटन को भी ज़रूर दबाएँ, जिससे कि आपको नई नई वीडियो सबसे पहले मिले। वीडियो पसंद आने पर ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, कमेंट्स करें, शेयर करें। धन्यवाद।